चना चाट मसाला वाला एक गाउ में रमेश नाम का एक चना चाट मसाला बनाने वाला रहता था हर रोज शाम को चाट खाने के लिए उसके दुकान के पास लोग जमा हो जाते थे उसका चाट खाने के लिए दूसरे गाउं से भी लोग गाड़ियों में आते थे नतीजा ये हुआ कि उस गाउं के उस सेंटर में बाकि किसी भी स्ट्रीट फूड के पास कोई भी नहीं जाता था रमेश का चना चाट का मशूर होने का एक राज था उसका एक सीक्रेट मसाला जो वो प्रयोग करता था उस मसाले का रेसीपी उनके पुष्टों से चला आ रहा था वो रेसीपी उनके परिवार वालों के अलावा बाहर किसी को भी नहीं पता था एक दिन उस सेंटर में एक रेस्टरंट ओनर संदीब अपने एसिस्टेंट छोटू से एक छोटू उस रमेश के वज़े से अपना धंदा भी ठप हो रहा है हमारे पास कोई छोले बुटूरे खाने नहीं आता है किसी तरह उसका सीक्रेट मसाला रेसीपी को पता लगा नहीं होगा हमने अगर उसे अपने सब्जों में इस्तिमाल किया तो उसका धंदा ठप करते हम आगे बढ़ सकते हैं पर उसे पता कैसे लगाएं वो रेसीपी रमेश और उसके भाई के अलावा और कोई नहीं जानता सैर पता नहीं क्यों रमेश अपने भाई को घर से भार जाने ही नहीं देता उसके भाई को जो भी चीज़ चाहिए हो वो घर पर हिला कर दिला देता है तो किसी भी तरह उसके भाई को भार निकालना होगा और उससे वो रेसीपी उगलवाना होगा अगर वो फॉर्मला हमें पता चल जाए तो वही मसाला हम भी बनाएंगे और उसके चाट के दुकान के सामने तुम्हारे लिए एक चाट की दुकान खोल कर दे दूँगा तब उसका धंदा बिल्कुल ठप हो जाएगा उस दिन रात को रमेश चाट के दुकान बन करके इसने घर गया घर पर रमेश का बाई सूरेش डॉक्टर के भेस में था सूरेश रमेश से आज मैं डॉक्टर बन गया हूँ अभी अभी मैंने एक पेशन्ट का सर्जरी की आ और उसका दिल काटकर बहार निखाल दिया रमेश परेशान होकर भाईया अपने दिल काट दिया किसे मार डाला तुमने वो पेशिंट कहा है भाईया कहकर यहां वान ढूंडने लगा वो रसोई में है वो कोई और नहीं अमारी मुर्गी है उसका दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था तो मैंने निकाल दिया रमेश ने घहरी सांसली और भगवान जिस भाई को ये धंदा संभालना था उसे यूँ पागल क्यों बना दिया भगवान इसे यूँ बच्चे की तरह और कितने दिन संभालू भगवान उस दिन रात को संदीप और छोटू रमेश के घर पहुंचे खिड़की से जहांकर देखा अंदर सुरेश सो रहा था संदीप ने सुरेश को बुलाया सुरेश जागा संदीप ने उसे रुपयों का बंडल दिखाया भार आओ भार आओ सुरेश ने इशारा किया रुको रुको मैं आता हूँ सुरेश बहार आया और क्यों तुम्हारा भी सर्जरी करना है क्या है क्या काटूं बोलो शरील के किसी भी भाग को बस जट से काट सकता हूँ मैं उन दोनों को कुछ समझ में नहीं आया क्या काटने की बात कर रहे हो इट ठीक है तुम जो कह रहे हो वो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ पर ये पैसे रख लो कल सवेरे 10 बजे मेरे A1 रेस्टरंट पहुंच जाओ मैं जो पूछूँगा अगर तुम बता दोगे तो मैं तुम्हें और पैसे दूँगा कहकर चला गया रेस्टरंट आने के लिए कह रहा है तो कल मैं रसोया हूँ येस मैं बावर्ची हूँ कहकर नाचने लगा अगले दिन सुरेश संदीब के रेस्टरंट गया आईए आईए क्या लेंगे आप पी, कॉफी, जूस मैं नहीं लूँगा मैं बना कर दूँगा क्योंकि मैं बहुत बड़ा कुख हूँ ऐसा कोई वियंजन नहीं है इस दुनिया में जो मैं बनाना नहीं जानता अच्छा, तो आप कुख हैं अब समझ में आया वो चना मसाला आप घर पर बनाते हैं सिरफ चना मसाला नहीं दही में धड़ड़ आलू में हल चल भिंडी का कबड़ी ऐसे कई किसम के खाने बनाता हूँ मैं अच्छा, अपर हमें ओ सब नहीं चाहिए बस आप हमें इतना बता दीजिए कि आप अपना सीक्रेट चना मसाला बनाते कैसे हैं तो मैं आपको एक लाख रुपे दूँगा कैसे बनाना है क्या बता हूँ मैं बना कर ही दे देता हूँ आपको उसके लिए क्या-क्या चाहिए जरा लिस लिख लो आप संदीप खुश होकर एक कागज और पन लेकर बैठा एक किलो गोबर आधा किलो चूना क्या चूना गोबर जो मैं कहता हूँ लिखो अगर तुमने फाल्दू के सवाल पूछे तो मैं चला जाओंगा कह देता हूँ हाँ हरे सेक्रेट रेसिपी है ना सेर ऐसा ही होगा आप लिख लीजिए सेर साथ साथ एक आधा किलो भूसा दो सो मिली लिटर टूटी ओईल आधा लिटर ग्रीन पेइंट थोड़ी देर बाद छोटू वो सब ले के आया सुरेश ने उन्हें रेस्टोंट के किचन में ले जाकर एक कड़ाई में डाला उन्हें मिलाकर काफी देर तक तलता रहा संदीप ने खुश होकर उसे पैसे दिये दो दिन बाद संदीप ने रमेश के चाट बंडार के सामने एक चाट बंडार कोल कर छोटू को वहाँ पे बिठाया उस सीकर्ट मसाले से छोटू ने चना चाट बनाना शुरू किया ओ भई ओ इतना अध्भुत चना चाट आपने जिंदिगी में कभी नहीं खाया होगा एक बार आपने स्वाज चका तो उस रमेश के चाट बंडार की तरफ आप मुड़के भी नहीं देखेंगे आईए जल्दी कीजिए लोग वहाँ आए और चाट का ओडर दिया बस एक स्पून मुँ में डाला तो लोग ठूठ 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 करके ठूठने लगे कुछ लोग अपने पेट पकड़कर भागने लगे संदीप और छोटू को कुछ समझ में नहीं आया थोड़ी देर बाद पुलिस वहाँ पहुंची क्यों चना चाक में जहर मिला कर लोग उंको मारना चाते हो तुमारे वज़े से चार लोग हस्पिताल में भरती हुए हैं चलो पुलिस टेशन तब ही सुरेश वाँ पर पुलिस की भेश में आया सुरेश S.I. से वही तुम कौन हो यह मेरा सर्कल है ये मेरे कैदी हैं मैं ही इने फासी दूंगा इने मुझे सौम्द दो ऐसे परेशान होकर देखने लगा तभी रमेश वहां पर आया और ऐसे ही साथ माफ कीजिए ये मेरे बड़े भाई हैं ये थोड़े पागल हैं हर रोज ये अपना प्रोफेशन बदलते रहते हैं और उस बेश में आते रहते हैं कहकर सुरेश को वहां से लेकर चला गया संदीप और छोटू एक दूसरे को देखते हुए बेवश होकर गिर गया यूँ ऐसे उन्हें ले जाकर जेल में डाला उन्हें चार साल की सजा मिली और रमेश का चाट बंधार बस बड़िया चलता रहा बिल्ड अंडरग्राउंड काव हाउस जिद्धीपूर गाउं के लोग बहुत वहमी और बहुत जिद्धी भी थे उस गाउं के लोग अपने घर के सामने खुद ही स्पीड ब्रेकर्स लगाते थे इसलिए उस गाउं में कम से कम 20 स्पीड ब्रेकर्स थे गोपाल नाम का व्यक्ति अपने परिवार के साथ उस गाउं में आया और दो गाई खरीदा उनसे दूद का धंदा शुरू किया गोपाल अपनी पतनी राधा से दिन दुगनी राध चोगनी तरक्की करेगी राधा ये सुनकर बहुत खुश हुई अगले दिन गोपाल गाई का दूद दोने लगा उस दूद के कैन को लेकर अपने सैकल में लटका कर ले जाने लगा कदम कदम पर स्पीड ब्रेकर्स होने के कारण दूद कैन से चलक कर नीचे गिरने लगे यूँ जब तक वो घर घर जाकर दूद बेचता दो लिटर दूद चलक कर नीचे गिर गया शाम को घर लोटकर गोपाल राधा से इतने सारे स्पीड ब्रेकर्स मैंने जिन्दगी में कभी नहीं देखा आज का लाब तो वो स्पीड ब्रेकर्स ने खा लिया है मैं समझता था कि ये गाउवाले चौकस हैं पर इनकी चौकसी का तो हद ही है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है हर गाउव में कुछ न कुछ परेशानी तो होती है कल से आप धीरे जाईए स्पीड ब्रेकर्स आए तो साइकल से उतर कर उसे पार्क करे बस अगले दिन गोपाल स्पीड ब्रेकर्स के आते ही साइकल से उतर कर धीरे से पार्क करने लगा वो दूद लेकर उस गाउं के सरपंच नकुल देख के घर गया वो बार कुरसी पर बैठ कर घड़ी देख रहा था क्यों भए दूद लाने में इतनी देरी क्यों लगा दी मैंने पहले ही कहा था ना कि मैं पांच बजे चाय पीता हूं तब ही पेट साफ होता है और पांच बज कर बीस मिनिट पर मैं टॉयलेट जाता हूं एक भी मिनिट आगे पीछे हूआ तो फिर शाम के पांच बज कर तीस मिनिट तक मैं टॉयलेट नहीं जा पाता आज तुम ती मिनिट लिट हो गए हो आज मेरा सारा मूर खराब होने वाला है अब कल से तुम्हें दूर लाने की जरूरत नहीं है सर ये सब उन स्पीड ब्रेकर्स के कारण हुआ है सर आप तो गव में सबसे सयाने हैं आप लोगों को समझा सकते हैं न सर अब इतने जिद्धी हों तो काम तो नहीं चलेगा सर जिदी कैसा जिद यूँ स्पीड ब्रेकर्स बनाने के लिए मैंने ही कहा था जानते हो घर के आगे गाड़ियां तेज गई तो कितना खत्रा हो सकता है बच्चे पालतू जानवर सब अचानक बाहर आते हैं यदि गाड़ियां उनसे टकरा गई तो खत्रा हो सकता है वैसे तुम हो कौन नए नए गाउं में आकर मुझे ही सिखाते हो मैं गाउंवालों से कहता हूँ कि वो तुम से दूद ना खरी दें तुम जैसे ला परवा को इस गाउं में नहीं रहना चाहिए दफाओ जाओ यहां से कहकर चिलाया गोपाल के समझ में नहीं आया कि वो क्या करे और दुखी होकर चला गया उस रात को गोपाल सोचने लगा कि क्या करें तभी तेज बारिश शुरू हो गई वो गाई बारिश में भीक कर और ठंड से अमबा कहकर रामने लगे क्या बकवास कर रही हो मैं तो ये सोच रहा हूँ कि इन गाईों को बेज दूँ और ये गाउं छोड़ कर हम सब चले जाएं उनके लिए तुम तबेला बनाने के लिए कहती हो वेसे तबेला बनाएं कहां मेरे सर पर बनाओं कहकर चिला रहा था कि तभी उसे एक तरकीब सुजी वो वाह क्या एडिया दिया है अब देखो एक पंद दो काज अगले दिन गोपाल अपने घर के बाहर सडक पर खोदने लगा दो दिनों में उस रोड के नीचे अंडरग्राउंड कव हौस बना दिया उस तबेले के छट को सडक पर उठाया उस अंडरग्राउंड कव हौस में गायों को रखा गोपाल और राधा ने उन्हें घांस डाला वे आराम से खा रहे थे देखा तो उस सडक के एक ओर बहुत सारी गाडियां रुकी हुई थी यह क्या है चा तुम नहीं जानते कि यह में रूड है हम सब को आफिस जाना है शेर में यूं रास्ते के आड़े तुम क्या बना रहे हो सर आप मुझे गलत ना संजहें सर यह गर नहीं है स्पीड ब्रेकर है सर हम अपने गायों को बांटते नहीं है सर बेचारे वे बात बात पर सड़क पर आ जाती है इसलिए सुरक्षा के लिए ऐसा किया है सर सरपन जी नहीं कहा था कि कोई भी अपने घर के बाहर स्पीड ब्रेकर बना सकता है रूर तो सब के लिए बराबर होनी चाहिए न सर तो जाइए पीछे एक 20 किलोमेटर घूम कर शेर जाइए सर सब परेशान होकर पीछे मुड़ गए तभी एक एमबुलेंस वहां पहुंची नकुल देव उसमें से उतरा वो पेट पकड़ कर अरे गोपाल मैं तेरे हाथ जोड़ता हूँ तुम तुरंद इस चत को हटा दो मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है मैं अगर तुरंद हस्पिताल नहीं गया तो मैं मर जाओंगा ये एक काम कर दो बस गाउं के सारे स्पीड ब्रेकर में हटा दूँगा प्रॉमिस प्लीज भाईया सर आप समझ गए ना कि सेफ्टी जितनी जरूरी है एमर्जनसी भी उतनी ही जरूरी है हद में सब ठीक होता है सर जिंदिगी में हर चीज का संतुलन होना बहुत जरूरी है कहते हुए उस तबेले का छट को निकाला और उसके जगह एक बड़ा सा फटा लगाया एम्बूलन्स उस फटे पर चड़ कर चला गया अगले दिन नकुल देव ने अनावाशिक स्पीड ब्रेकर्स को हटा दिया गोपाल सैकल पर आराम से दूद बेशने लगा वे गाय अंडरग्राउंड काउ हाउस में मज़र से रहने लगे